हरियाणा में आप कांग्रेस गठबंधन पर बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां आप कांग्रेस गठबंधन का कल हो सकता है ऐलान। दीपक बाबरिया और राघव चड्ढा के बीच बातचीत हुई है। हरियाणा में सात सीटों पर चुनाव लड़ने को तैयार है आप। देखिए, कल तक ये खबर हम आपको पहुंचा रहे थे कि ये गठबंधन बनना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, इसमें पेच फंस रहे हैं, लेकिन ये राजनीति है, कब इसमें क्या बदलाव हो जाए ये किसी को नहीं पता होता है। और अब ये अनुमान लगाया जा रहा है कि कल दोनों ही पार्टियां अपने गठबंधन का ऐलान कर देंगी। हरियाणा में सात सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए आम आदमी पार्टी तैयार हो गई है और हरियाणा में अपनी पसंद की सीटों पर अड़ी है आम आदमी पार्टी। देखिए, ये भी एक बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से कि जो कांग्रेस दे रही है उसमें संतुष्ट नहीं आम आदमी पार्टी, अपनी बात रखी है, अपनी मनपसंदा सीट चुनी गई है जहां पर उनको अपनी मजबूती समझ में आ रही है। और सात सीटों की बात सामने निकल करके आ रही है कि सात सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी कांग्रेस के साथ। हालांकि अभी तक ये खबरें सामने आ रही थी कि ये दोनों ही एक दूसरे के साथ नहीं जम पाएंगे, लेकिन आज तस्वीरें कुछ और है। हमारे साथ हमारी सहयोगी कंचन जुड़ चुकी हैं। कंचन, देखिए, कल तक तस्वीरें कुछ और थीं जहां ये माना जा रहा था कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में बातचीत नहीं बन पाएगी, लेकिन आज की तस्वीरें कुछ और बयां कर रही हैं।
देखिए, ये राजनीति है जहां हर दिन नहीं बल्कि हर पल चीजें बदलती हैं। बयानबाजी के साथ जहां का सियासत बदलता है तो वहां पे अगर बात की जाए गठबंधन को लेके तो कभी होना तो कभी ना होने की बात निकल के सामने आती है। हरियाणा में पांच अक्टूबर को मतदान है। हालांकि लगातार सभी राजनीतिक दल, अगर हम बात करें खासतौर पर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की, तो दोनों ने ही सभी नब्बे सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का दावा भी किया था, जीत भी दा, का भी दावा किया था। साथ ही बदलाव की राजनीति और कांग्रेस की पुनः वापसी के साथ जनता के बीच में भी ये पार्टियां पहुंच रही थी। लेकिन जिस तरीके से राहुल गांधी ने स्पष्ट किया कि अगर कोई संभावना है तो हम गठबंधन कर सकते हैं, यानी कांग्रेस एक भी वोट इंडिया ब्लॉक का भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाते हुए देख नहीं सकती है। हालांकि कई दौर की बैठक हुई। राघव चड्ढा जो कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के एक बड़े नेता तो हैं, लेकिन बैठक में या फिर सामने आने से कतराने लगे हैं, उन्होंने भी बैठक की। दीपक बाबरिया जो कि कांग्रेस के हरियाणा के प्रभारी हैं, जो भी बैठकें होती हैं चुनावों को लेकर, उम्मीदवारों को लेकर, उस पर दीपक बाबरिया की मौजूदगी होती है। तो जिस तरीके से दीपक बाबरिया के साथ राघव चड्ढा ने पहले मुलाकात की, उसके बाद बीते दिन फिर मुलाकात की, लेकिन सीट को लेकर जो पेच है वो सुलझता हुआ नहीं दिखाई दिया। जिसके बाद आम आदमी पार्टी की जो कमान संभाली थी हरियाणा में संदीप पाठक, जो इनके राष्ट्रीय संगठन महामंत्री भी हैं, उन्होंने भी इस बात को स्पष्ट किया कि हमें कम ना आंका जाए, अगर हमसे गठबंधन नहीं किया जाएगा तो पछतावा होगा।
हम्म।
उसी के साथ अगर बात करें तो नई दिल्ली से जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं और नई दिल्ली लोकसभा सीट से जो इनके उम्मीदवार थे लोकसभा के, उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने कभी भी हमारा साथ नहीं दिया। जब लोकसभा चुनाव थे तो कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के समर्थन में कभी कोई प्रचार प्रसार नहीं किया, तो गठबंधन नहीं होना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ हरियाणा के जो आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सुशील गुप्ता हैं, उनका साफ तौर पर कहना है कि जो फैसला शीर्ष नेतृत्व लेगा यानी मुख्यमंत्री arvindkejriwal लेंगे, हम उस फैसले पर कायम रहेंगे, लेकिन हम सभी 90 सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। ये बातें हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से।
बिल्कुल कंचन, देखिए अभी तक 10 सीटों की चर्चा चल रही थी, लेकिन अब 7 सीटों की बात सामने निकल करके आ रही।
अगर अब हम आते हैं कांग्रेस की तरफ,
सूत्रों के हवाले से यह खबर है कि 7 सीटों पर सहमति बन गई है, लेकिन वो 7 सीटें आम आदमी पार्टी की ही पसंद की हैं।
जी बिल्कुल, देखिए कांग्रेस तो सिर्फ 3 सीटें देने के लिए राजी थी। जो हरियाणा के कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र हुड्डा, वो तो कह रहे थे कि 3 सीटें हम देना चाहते हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी नहीं मान रही। लेकिन आम आदमी पार्टी 9 से 10 सीटों पर अभी भी अड़िग है।
हम्म
उनका कहना है कि एक लोकसभा के अंतर्गत 9 से 10 विधानसभा सीटें आती है, इसलिए हमें 9 से 10 सीटें चाहिए। हालांकि कांग्रेस 3 से हट करके 7 सीटों पर पहले ही आ चुकी है। जो खबर है उसके अनुसार 7 सीटें देना चाह रही है, लेकिन अब सवाल है कि वो कौन सी सीटें हैं जो आम आदमी पार्टी लेना चाहती है, वो कौन सी सीटें हैं जो कांग्रेस आम आदमी पार्टी को देना चाहती है।
हम्म
क्योंकि आम आदमी पार्टी हरियाणा में पहली बार चुनाव लड़ रही है, तो इसलिए गठबंधन अगर होगा तो कांग्रेस आम आदमी पार्टी पर ज्यादा हावी रहेगी और आम आदमी पार्टी को उनकी बात माननी पड़ेगी। लेकिन अगर अब ये पेंच 9 से 10 सीटों पर सहमति के साथ बन जाता है तो जाहिर सी बात है कि आम आदमी पार्टी चुनाव गठबंधन के साथ मिलकर लड़ेगी। लेकिन अगर पेंच फंसता है सीटों को लेकर के तो अभी भी पूरी तरीके से गठबंधन होता हुआ नहीं दिखाई देगा। जी
बिल्कुल कंचन, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है कि कांग्रेस पार्टी दूसरी पार्टियों पर दबाव डालने में बेहद माहिर है। चाहे हम उत्तर प्रदेश का एक उदाहरण ही क्यों ना ले लें, जब समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन हुआ था तो कांग्रेस बेहद कमजोर थी, लेकिन उसके बाद भी उसने अपनी मनचाही सीटों पर कब्जा कर लिया था। और यहां पर तो कांग्रेस ही मजबूत स्थिति में है। जैसा आपने बताया कि आम आदमी पार्टी पहली बार हरियाणा के विधानसभा चुनावों में कदम रखने जा रही है, तो कि इसमें अभी भी कुछ कंफ्यूजन नजर आ रही है, क्या 7 या 10 सीटें कितनों पर बात बन सकती है, या कल कुछ और नई खबर निकल करके आएगी?
जी बिल्कुल जी बिल्कुल, देखिए 9 से 10 सीटें आम आदमी पार्टी का शुरू से ही ये लक्ष्य रहा है, लेकिन कांग्रेस की ही तरफ से लगातार सीटों को लेकर आनाकानी देखने को मिली है। क्योंकि आम आदमी पार्टी का कहना है कि संगठन हमने मजबूत किया, हम सभी 90 सीटों पर चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन इंडिया ब्लॉक के सहयोगी राजनीतिक घटक दल हैं, तो इसकी वजह से सहयोग के साथ अगर चुनाव लड़ेंगे तो इंडिया ब्लॉक और भी ज्यादा मजबूत होगा।
हम्म
जबकि आम आदमी पार्टी सीधे दम पे अकेले सभी सीटों पर चुनाव लड़ने का दावा कर रही है। जिस तरीके से इनके संगठन महामंत्री हैं, संगठन को मजबूत करने में लगे हुए हैं, प्रदेश अध्यक्ष लगातार वहां पे, और arvindkejriwal की पत्नी सुनीता केजरीवाल भी लगातार हरियाणा में ही जनसभा, रोड शो, रैली कर रही हैं। हरियाणा में ही सबसे ज्यादा फोकस है, क्योंकि मुख्यमंत्री arvindkejriwal हरियाणा के ही मूल रूप से निवासी हैं, तो हरियाणा दिल्ली से ज्यादा वो हरियाणा के बेटे हैं, क्योंकि वो उनका जन्म स्थान है हरियाणा, जिंद में arvindkejriwal ने जन्म लिया था। तो ऐसे में आम आदमी पार्टी कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाह रही, लेकिन इंडिया ब्लॉक मजबूत हो सके जिसके चलते गठबंधन की बात कर रही है। अगर 9 से 10 सीटों पर सहमति नहीं बनती है तो पसंदीदा।
बिल्कुल कंचन, तो भाजपा का घेराव करने के लिए एक बार फिर से इंडिया ब्लॉक जमीन पर उतर आया है। हरियाणा चुनाव में क्या होता है ये तो आने वाला वक्त तय करेगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।